घर में चोरी हुए सामानों को दिलाने के नाम पर ग्राम मालूद बैलबद्री की युवती से उसके कोच अजय पिल्लई ने पैसे लेकर धोखाधड़ी की घटना को अंजाम दिया है, जिसको लेकर युवती ने पद्मनाभपुर थाने में नामजद लिखित शिकायत दर्ज कराई है।
ग्राम मालुद बैलबद्री की रहने वाली मोनिका निषाद के घर आभूषण की चोरी होने से परेशान युवती ने अपने कोच अजय पिल्लई से जानकारी साझा की, जिसके बाद अजय पिल्लई ने चोरी हुए सामान को 10 दिनों के भीतर सामान दिलवा देने के नाम पर पैसा लगने की बात कही, जिस पर युवती ने कोच की बातों में आकर अपने मोबाइल से अजय पिल्लई के फोन पर दस हजार रुपये ट्रांसफर किए। इसके बाद युवती मोनिका निषाद को किसी और से ये बात बताने से मना भी किया। बता दें, मोनिका निषाद durg में किराए के मकान में रहकर पुलिस विभाग की तैयारी करने AP academy Ravishankar stadium durg जाती है, जहां उसके कोच अजय पिल्लई से अपनी परेशानी साझा करते हुए युवती अपने ही सर से धोखाधड़ी का शिकार हो गई। इसकी शिकायत नामजद उसने पद्मनाभपुर थाने में दर्ज भी कराई है और उक्त कार्रवाई की मांग की है। मीडिया से चर्चा के दौरान मोनिका निषाद ने बताया कि अजय पिल्लई द्वारा मुझे चोरी हुए आभूषण को दिलाने के नाम पर दस हजार रुपये की वसूली की गई है, जिससे परेशान होकर durg पुलिस से चोरी गए सामान सहित मेरे साथ हुए धोखाधड़ी पर उचित कार्रवाई की जाए। इस संबंध में मोनिका निषाद ने शिकायती आवेदन भी दिया है, साथ ही मीडिया के समक्ष प्रतिक्रिया दी।
मोनिका निषाद, मैं मालूद बेलद से रहने वाली हूँ। मेरे घर में चोरी हुआ है। होली के दिन पता चला मुझे कि इतना इतना जेवर गायब हुआ है करके। तो मैं ग्राउंड आती हूँ रविशंकर स्टेडियम, तो अजय पिल्ले सर ने, मैं रो रही थी ना उसको, वो बोले कि मैं दिलवा दूंगा ऐसे करके, ऐसा सब बात है ऐसे करके। धीरे धीरे पैसा ले रहे थे मुझसे, बीस हज़ार ले लिए थे, फिर और डिमांड किए दस हज़ार का। तो मैं बहुत परेशान हो गई थी, मैं पैसे, पैसा मुझे कहाँ से लाऊं ऐसा करके मैं सोच में पड़ गई थी। फिर मैं एक सर, एक भैया है उसे ना कन्विंस किया, ऐसा सब बात है सर, ऐसे, भैया ऐसे करके, तो बताया वहाँ थाने में जाके बोलना ऐसे करके। तो अभी मैं कार्रवाई चाहती हूँ सर के खिलाफ।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.